हलो हलो जी सर नीरजू निव्जेट इन इंडिया से नेटवर्क एटिन से जी मेरा सवाल तो एक ही है लेकिन उससे जुड़े कई क्लैरिफिकेशन चाहिए होंगे क्या गुजरात पहला तो यह कि गुजरात चुनाओ की घोसणा अपने साने का फैसला क्यों लिया इससे जुड़ा हुआ सवाल है क्या गुजरात विधानसवा चुनाओ की घोसणा आठ दिसंबर के बाद होगी क्योंकि गुजरात के विधानसभा की अवधी में वक्त अभी काफी है क्योंकि पिछली बार दस दिनों के फासले पे दोनों राज्यों के चुनाओ की घोसना की गई थी और तीसरा सवाल ये है दोनों सवालों के जवाब से वो होगा कि आप ही लोगों ने रूल बनाया है कि छे महीने के अंतराल के अंदर में जिन राज्यों के विधान सबाद चुनाओ होंगे उनकी घोसना साथ में की जागी अभी साल के शुरूवात में उत्तर प्रदेश में हमने देखा था उत्तर प्रदेश के साथ बाकी चार राज्यों के तो जो रूल चुनावायों बनाता है इस नहीं कहूंगा के उसका उलंगन कर रहे हैं, लेकिन उससे आप लोग पीछे हट रहे हैं, उसे को आप लोग रूल को बदल रहे हैं तो ऐसा क्यूं है, अलग-अलग क्यूं है, छे महिना के अंदर दो राज्यों के विधान सभा के अुधिक हत्म होती है और आप लोग जो हैं अलग-अलग चुनाव की घोसना कर रहे हैं। इस बात को ध्यान में रखा गया है या नहीं इस तरह के सिकायत आएगी तो उसका किस तरह से आप उसका मुकाबला करेंगे। अगर देखें। गुजरात में भी आपने बैटके की थी गुजरात की तेयारिया असे लग रहा था कि आप अनौस करेंगे। इसके पीछे अटने क्या वज रहे क्योंकि आपने पुरा शडूल वहां पर तयार किया था, बैटके कर ली थी, तमाम तयारिया पूरी हो चुकी थी, होल रखने की वजय क्या है। आटके कर चुकी तूए थाम थम मुद्द करेंस। यह दो रेको कि अफ्य दाटने क्योंकिण तो बैकोतर विभी अपोस्य। ख। आटके थाटिस कॉस्णी तूः पेस्टोग झाटरों ऑ्ल टो दूजेब ग्लोब â–ए, इस गराet करें से गसे बाsmिव policy जिए से प्र Puजाथ जर समेंड खूर अीड उना already अइमिड़ बेंज़ का घट्रूंट वर जए अडमें लग्रश जजू स्केल मेरा धुए एक्राइब अपराटर fraterचेे हैं घिए एक्रादर ले बारशन राखर तेकोवर इन फेस की फिलिए एपराएं को बड़ एकादर the gap between the two elections as mr neeraz asked that we have all in the recent past announced together so you may know that when the elections are announced together in the round in five states best pangal pundicherry tamil nadu kerala and assam there was a gap of 10 to 15 days in these elections there is a gap of 40 days in the qualifying date there are factors like the weather in case of himachal pradesh the weather is a very important factor especially in the upper reaches in the constituencies where snowing takes place so having seen everything together including the mcc period which extends including the pre-poning in certain states when there is a gap of more than closer to two months less than two months there are multiple factors and after examining everything commission decided weighed everything and decided to go by the convention which was last and further mcc period which gets extended has been reduced if you would see the details from 70 days to 50 70 57 days which is a reduction of 13 days this is first and also if you see it against the 2012 elections announcement when it was combined there is a reduction from 81 days in the entire period to 57 days which is 30 percent less so now we do not want that the entire election exercise continues for a very long period it does not disturb anybody and because of the variety of factors multiple things together commission decided to go by the convention which was set up last time